सब्सक्राइब दिखेए हमारे काम का है जिसके ओपर हम questions बनाएंगे उतना हम लोगों ने पढ़ लिया है तो मुझे उमीद है कि differentiation और integration जिन लोगों ने भी basic mathematics के lecture देख लिये हैं उन्हें समझ आ गया होगा और जिन लोगों ने अभी तक lecture नहीं देखे हैं basic mathematics के वो थोड़ा सा समय निकाल कर basic mathematics के lecture जर जो मैं आज से आपका physics का first chapter स्टार्ट करने जा रहा हूँ आप अच्छे तरीके से उन्हें समझना चाहते हैं तो आपको basic mathematics देखना ही पड़ेगा थोड़ा थोड़ा सा समय निकाल कर 8-10 lecture है शायद 7 या 8 lecture है और बहुत ज्यादा duration के भी नहीं है बड़े प्यार से आप कभ पारगों की physics की first class है बिटा आप 11th class का जो first chapter है जिसका नाम है physical world आज हमारी उस chapter की पहली class है और physical world के बारे में हम ये chapter आपके exam में तो नहीं आता है यानि आपका जो school exam है ना बिटा उसमें बहुत ही rarely पूछा जाता है बहुत कम पूछा जाता है बहुत पूछा जाता नही है लेकिन पढ़ना जरूरी है इसके बारे में हमें पता होना बहुत जरूरी चीज है कि हमें पता हो कि physical world है क्या physics कहां से निकल कर आई है physics का historical background क्या है science का historical background क्या है worldwide कितने scientist रहे हैं और किस किस का क्या contribution रहा है Indian scientist का क्या contribution है physics का technology में क्या use है तो ये सारी बाते हम इस chapter के अं है लेकिन जर्नली स्कूल एक्जाम वाले कम पूछते हैं इसे कुछ स्कूल वाले पूछ लेते हैं लाइक मांट पॉछ लेते हैं पिजिक्स के अंदर जितने भी फिनोमेना हो रहे हैं, जितने भी काम इस वर्ल्ड के अंदर हो रहे हैं, जो हमारे आसपास का एन्वार्मेंट है, इन सब को ही आगे चल कर हम फिजिक्स की केटेगरी में डालने वाले हैं, ठीक है? तो हम जानेंगे फिजिकल वर्ल्ड के बार तो हम secondary point में करेंगे लेकिन सबसे पहले हम जानेंगे कि science क्या है यार देखो जब भी हम अपने आसपास पता नहीं तुम्हें ऐसा feel होता होगा या नहीं लेकिन मुझे तो बड़ा होता है कि यार जब भी मैं कोई नया सा हो जाता हूँ कि यार मुझे पता होना चाहिए कि इसके पीछे की क्या mechanism है physics का कौन सा concept इस mechanism के पीछे लग रहा है और कैसे हम easily इस mechanism को समझ सकते हैं और दूसरों को समझा सकते हैं यानि एक word है और वो है जिग्यासा हमारे अंदर ये जिग्यासू पन है ना बस ये समझ लीजिए ये ही science की उत्पत्ती के पीछे का कारण है ये जो science originate हुआ है ना बेटा इसके पीछे का जो कारण है वो हमारा ये ही है कि हमारे अंदर जिग्यासा का होना हमारे अंदर जिग्यासा का होना curiosity का होना कि बही कितनी curiosity है हमारे पास के अंदर यारी हम किस तरीके से हम चीजों को समझ सकते हैं आईए हम देखते हैं और lecture को आगे बढ़ाते हैं ठीक है देखे हमारे आसपास बहुत सारे phenomena होते हैं बहुत सारे phenomena like twinkling of stars हम 10th class के अंदर पढ़ते हैं next phenomena हमारे पास में हैं कि दिन रात कैसे हो रहे हैं भाया यानि दिन के समय बढ़ा उजाला रहता है रात के समय पुरा अंधेरा हो जाता है इसके पीछे भी physics का कोई ने कोई mechanism जरूर है ठीक है किस तरीके से volcano operations करता है मतलब कैसे volcano काम करता है और बहुत सारे phenomena है यानि आप ये समझे कि अगर किसी भी चीज के अंदर आप physics को ढूनने के लिए जाएंगे तो वहाँ आपको physics जरूर मिलेगी बिटा ठीक है तो अब आप ये समझे कि इन सभी चीजों का answer हम एक चीज से देते हैं और वो है हमारे पास में definition of science what is science science है क्या बिटा देखो science क्या है अपने आसपास के बारे में यानि अपने आसपास जितने भी फेनोमेना हो रहे हैं उनके बारे में जानना on the basis of observations on the basis of experiment इसी को हम लोग बोलते हैं science ये जो science बना है ना बिटा ये हमारा एक word से originate हुआ है जिसका नाम है scientia scientia जिसका मतलब होता है to know यानि हम क्या जानना चाहते हैं हम लोगों को जानना है अपने आसपास जितने भी environment के अंदर जितने भी फेनोमेना हो रहे हैं उन सब के बारे में तो सब से पहली बात ये कि जो science word originate हुआ है वो हमारा originate हुआ है बिटा scientia से जिसका मतलब होता है to know ठीक है अच्छा इंडिया के अंदर science जो originate हुआ है वो संस्कृत का एक word है जिसका मतलब होता है विग्यान आप लोग पढ़ते हैं विग्यान के बारे में science एक अरबिक word है जिसका मतलब होता है इल्म इल्म से भी science word originate हुआ है जिसका मतलब भी है to know यानि scientia कहो या विग्यान कहो या इल्म कहो इन सब का मतलब सेम है और इन सब का मतलब है to know किसके बारे में जानना किसके बारे में जानना हमें जानना है उन चीजों के बारे में जितने भी फिनोमिना हमारे आज पास के एन्वायरमेंट में हो रहे हैं So what is science? Science is a study of nature on the basis of experiment and observation Experiment और observation के बिहाफ पर इस nature की study करना ही science कहलाएगा बिटा इस पूरे nature की study करना ही हमारा science कहलाएगा कहें के बिहाफ पर? Experiment के बिहाफ पर और observation के बिहाफ पर अब इस पूरी की पूरी slide के अंदर जो जरूरी चीज़ें हैं जो आप लोगों को जाननी चाहिए वो है Latin word scientia Latin word scientia यानि science कहां से originate हुआ है? Science हुआ है Latin word scientia से originate बाद समझा रहे है बिटा? Science कहां से originate हुआ है? Sanskrit का जो word है जिसका मतलब है विज्ञान यहां से भी science originate हुआ है Arabic word है जिसका मतलब है ilm यहां से भी बिटा science word originate हुआ है और इन सब का मतलब है knowledge या to know हम क्या जानना चाहते है ठीक है? बाद समझ में आरी बिटा आप लोगों को तो यह तीन बाते बड़ी जानने वाली है मतलब यह है कि बड़ी अच्छी चीज़े है जो हम लोगों को पता होनी चाहिए scientia से science originate हुआ है विज्यान से science originate हुआ है और हमारा Arabic word इल्म से science originate हुआ है science की definition क्या है? science की definition है the study of nature study of nature on the basis of on the basis of on the basis of experiment and observation experiment और observation के बहाफ पर यह जो हम nature के बारे में पढ़ते हैं न बिटा यही हमारा science कहलाता है यही हमारा science कहलाएगा उमीद है कि जितनी बाते अभी तक हमने आपको बताई है यह आप लोगों को समझाई होंगी और यहां तक आप लोगों को कोई भी परेशानी नहीं होंगी मैं चाहता हूँ कि यहां board पर जो लिखा हुआ है यह आप अपनी copy में जरूर नोट करें chapter number one chapter का नाम है physical world और physical world में जो सबसे पहली definition है हमारे पास में वो है what is science science है क्या science की heading डाल कर यह पूरा आप लोग बना कर लिखेंगे बिटा जल्दी से लिखे फिर हम लोग आगे बात करेंगे ओके बिटा नोट कर लिए आप लोगों ने तो आईए science के बारे में थोड़ा सा और हम लोग जान लेते हैं कि science है क्या definition मैंने आपको बताई है आप अपनी copy में definition जरूर लिखेंगे the study of nature on the basis of experiment and observation यानि पहले क्या होता था देखो जब हम लोग third, fourth, fifth century की बात करते हैं तो उस समय scientist नहीं होते थे उस समय होते थे philosopher और philosopher बिना observation के बिना experiment के कोई भी अपनी बात कह देते थे कि ये काम हो सकता है कि ऐसे हो रहा होगा बिना किसी experiment के सिर्फ एक अनुमाल लगा लिया एक prediction कर दी कि हाँ ये काम ऐसे हो सकता है कि ऐसे हो रहा होगा उसके बाद आये scientist science को ही हमने थोड़ा जा originate कर दिया और हमने इसे कहा scientist scientist वही बात बताते हैं experiment के बिहाफ पर observations के बिहाफ पर experiment करेंगे, observation करेंगे फिर कोई भी law originate करेंगे कि हाँ ये काम कुछ इस तरीके से हो रहा है तो philosopher और scientist में यही common difference है और वो common difference है experiment का philosopher without experiment बिना experiment अपनी बात कह देते थे कि बहिया ऐसा हो रहा है हमने experiment तो किया नहीं हाँ हमने एक अनुमान लगा लिया कि ऐसा हो रहा होगा लेकिन scientist अपने ही वोही बात पुरा experiment करते हैं observation निकालते हैं तब अपनी बात कहते हैं उमीद करता हूँ कि ये पूरी बात आप लोगों को समझाई होगी इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं बिटा देकिन next point हमारे पास में क्या आता है नेक्स पॉइंट रिपिटा हमारे पास में science हम science कह ले types of science कह ले ये branches of science कह ले लेकिन उससे पहले हमें एक बात पढ़नी और जो मैंने आप से क्या कहा कि scientist अपना पूरा काम करते हैं observation and experiment के बिहाफ पर philosopher अपना काम experiment या observation के बिहाफ पर नहीं करते थे उन्होंने सोच लिया कि यार यहाँ ऐसा हो रहा होगा उठा कर अपनी किताब के अंदर लिख दिया लोगों को बता दिया कि यहाँ ऐसे ऐसे हो सकता है अच्छा लोग उनके उपर इतना faith करते थे कि तुरंट उनकी बात को मान लेते थे कि हाँ ऐसा हो रहा होगा, बड़ा महान आदमी है, बड़ा होशियार आदमी है तो इसने जो भी कहा है, वो पूरी तरीके से सत्य होगा आप लोगों को याद होगा, Aristotle, father of science, father of physics, father of biology, father of chemistry, Aristotle है Aristotle के जमाने में, Aristotle को बिल्कुल ऐसे माना जाता था जैसे कि messenger of God, यानि God का भीज़ा हुआ एक दूत, उसने जो कह दिया न, उसकी बातों पर आँख मूंद के विश्वास कर लिया जाता था अगर वो यह कह देगा कि भीया, कि सूरज इदर से नहीं निकला है, इदर से निकला है और हमेशा इदर से ही निकलेगा, तो लोग बाग अपना दिवानक नहीं लगाते थे, कि भी यहाँ ऐसा नहीं हो सकता है, सूरज तो इदर से निकलता है, इदर से कैसे निकल जाएगा बस आँख मुंद कर उसकी बाद पर विश्वास कर लेते थे, कि भाई यह तो messenger of God है, यह तो बड़ा महान है, यह तो बड़ा होश यार है, तो इसने जो भी कहा है, वो सही कहा होगा अब उसके बाद में धीरे धीरे चीजे बदलने ही स्टार्ट हुई, हम philosopher से, हम scientist की तरफ बढ़े, अब जैसे जैसे हम scientist की तरफ बढ़े, एक word आ गया और वो था experiment and observation फिर सभी बातों को experiment और observation के बिहाँ पर कहा जाने लगा, मतलब कोई भी scientist अगर अपनी नई बात रखता था, तो सबसे पहले उसे कहा जाता था कि भईया, इसका परमान लेकर आईए, इसका evidence लेकर आईए, जब तक आपके पास में इसका evidence नहीं होगा, तब तक हम आपकी ब experiment और बिना observation के आप science की imagination भी नहीं कर सकते हैं, आप science की कलपना भी नहीं कर सकते हैं, तो अभी तक हमने सिर्फ आपको इतना बताया, what is science, science है क्या, science मना है Latin word scientia से, scientia, जिसका मतलब होता है knowledge, या to know, बात समझ में आरी है आप लोगों को, उसके बाल science मना है, Sanskrit word विज्ञान स जिसका मतलब भी है knowledge, इसके बाल science बना है Arabic word ilm से, जिसका मतलब भी है knowledge या to know, science के जो सबसे important दो weapon है, वो है observation and experiment, आपको कोई भी बात science के अंदर कहनी होगी, आप observation और experiment के बिहाफ पर कहोगे, science है क्या, study of nature, study of nature on the basis of experiment and observation called science, इसे को हम science का नाम देंगे, commonly science के अंदर, अच्छा अभी कुछ MCQs आ गए हैं, चलिए देखते हैं, आप इनके जवाब दे पाते हैं या नहीं दे पाते हैं, आपके पास में सबसे पहला MCQ है बिटा ये, ठीक है, देखें जरा, the word science is originated from the Latin word, science word जो originate हुआ है, वो Latin word से originate हुआ है, correct answer बताइए कौन सा होगा, इन में से कौन सा Latin word है, भाईया ये तो संस्कृत word है, जिसका मतलब होता है, knowledge, ये Latin word है, जिसका मतलब है knowledge, तो Latin word, यहाँ से science originate हुआ है, इसका मतलब है scientia, और scientia को हम लोग बोलते हैं knowledge, ओके, आसान सा है, अभी बताया मैंने आप लोगों को, उम्मीर है कि जस्ट समझ भी एक्तम से आ गया होगा आप लोगों को, second question देखे क्या है, scientia का मतलब क्या होता है, the meaning of Latin word, scientia is, the meaning of Latin word, scientia is, मैंने आप से क्या कहा, scientia के दो मतलब है, पहला मतलब है knowledge, दूसरा मतलब है to know, ठीक है नहीं, तो fourth option correct होगा आपके सामने है, very easy, कोई बहुत मुश्किल काम नहीं है, अब आजाते हैं बेटा हम लोग, branches of science फर, science की कितनी branches है, देखो वैसे तो science की बहुत सारी branches है, बहुत सारी branches है, लेकिन जो main branches है, वो science की तीन है बेटा, पहली branch को हम बोलते है, physical science, physical science, short form में हम लोग उसे बोलते है, physics, number two है, chemical science, short form में हम उसे बोलते हैं, chemistry, third है हमारे पास में, biological science, जिसे हम लोग बोलते हैं, biology, ठीक है, यानि science को, हमने तीन branches में, divide कर दिया है बेटा, एक का नाम है, physical science, यानि physics, एक का नाम है, chemical science, यानि chemistry, एक का नाम है, biological science, यानि biology, अब chemistry और biology की बात करेंगे, आपके other teachers, जो आपकी chemistry और biology की faculty होंगी, वो आपको chemistry और biology के बारे में बताएगी, हमें तो सिर्फ और सिर्फ जानना है, physical science के बारे में, इसका नाम है physics, एक अच्छा student, कभी physics नहीं कहता है, physics को, वो हमेशा physics को पूरे नाम से बुकारता है, वो बोलता है physical science, ठीक है, आप लोग भी धियान लखेगा, कि physics का पूरा नाम physical science है, short form में हम लोग इसे बोलते हैं physics, ठीक है बिटा, ओके, अब हम जानते हैं कि physics है क्या, what is physics, भाई ये physics है क्या, कहां से physics originate हुआ, किस ने originate किया physics को, तो बिटा, physics के बारे में, सबसे पहले हमें बताया, Aristotle ने, इसे लिए हम Aristotle को father of physics बोलते हैं, सबसे पहले हमें physics के बारे में बताया, Aristotle ने, physics जो बना है, physics जो originate हुआ है, वो Greek word से originate हुआ है, इसका मतलब है fuses यानि fuses से बना है physics और इस fuses का मतलब होता है nature इस fuses का मतलब होता है बिटा nature देखे physics है क्या what is physics ध्यान से हमारी बास सुनिएगा the word physics comes from the Greek word fuses जो physics निकल कर आया है ना बिटा वो Greek word से निकल कर आया है जिसका नाम है fuses which means nature जिसका मतलब है nature और physics को जो सबसे पहले introduce कर आया वो कर आया है Aristotle ने ध्यान ने की का बिटा Aristotle ने Aristotle को हम बोलते है father of physics father of physics Greek word से physics मना है और इस Greek word का नाम है fuses Greek word से physics मना है इसका मतलब है fuses और fuses का मतलब होता है nature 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 की बारे में जानना nature के बारे में पढ़ना यही fuses का मतलब है यही physics का मतलब है उमीद करते हैं कि आप लोग समझ रहे होंगे बिटा ठीक है आप लोग इतना अपनी कॉपे में नोट करिए फिर हम लोग आगे की तरफ बढ़ेंगे और आगे की बाते हम लोग करेंगे आप लोग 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 करेंगे तो बिटा जस्ट फिजिक्स के बारे में हमने आपको बताया कि फिजिकल साइन्स है क्या फिजिकल साइन्स है नेचर की स्टेडी करना मतलब साइन्स और फिजिकल साइन्स की डेफिनेशन में बहुत बड़ा डिफिरेंस नहीं है लगबग लगबग एक जैसे ही definition है Science was Scientia से बना है और Physics बना है Fuses से और Fuses वर्ड को originate किया था Aristotle ने ये एक Greek वर्ड है जिसका मतलब होता है Study of Nature यानि Nature की Study करना इसके बाद हम लोग बढ़ते हैं बिटा आगे लेकिं नेक्स कंडिशन हमारे पास में क्या आती है ये जो हमारा Physics वर्ड है यानि आप ये समझेए कि इंडिया में जो हमारी इंडिया का कल्चर है न पिटा इंडिया की जो सभ्यता है वो foreigners के respect में बहुत जादा developed थी यानि starting में एक दो ही कल्चर चलते थे एक दो ही सभ्यता चलती थी जैसे Greek, Latin और एक Indian अब इंडिया में ये सभी चीजे संस्कृत के अंदर पहले से ही originate हो चुकी थी यानि जितने भी हमारे रिशी मुनी थे वो already Physics को पहले से पढ़ रहे थे बस बाद में ये Fuses के नाम से या Physics के नाम से originate हो गया इंडिया में Physics को हम जिस नाम से पढ़ते थे वो एक Sanskrit word है जिसका मतलब होता है भातिकी आज भी हमारी जो Hindi की किताबे आती है Physics की उनका नाम Physics नहीं होता है उनका नाम होता है भातिकी उन्हें हम भौतिकी के नाम से बच्चों जानते हैं तो संस्कृत वर्ड भौतिकी का मतलब भी हमारा physics से ही बिटा है और इसका मतलब भी है हमारा study of physical world study of physical world यानि हमारे आज पास का यह वर्ड है यह पूरा physical world है इसमें जितने भी phenomena हो रहे हैं इन सब की study ही हमारी physics कहलाएगी और यह भौतिकी वर्ड भी physics को ही represent करता है बस दोनों में फर्क इतना है कि fuses हमारा Greek word है और भौतिकी हमारा Sanskrit word है और कमाल की बात यह है बचो कि जो भौतिकी है यह fuses से पहले originate हो चुका था लेकिन worldwide जो मानने ता प्राप्त है worldwide जो लोग renown name है जो लोग जानते है वो fuses यानि physics को जानते है बहुती की को बहुती कम लोग जानते है यह सिर्फ इंडिया में ही परचली थै ठीक है? ओके तो बेटा हमने बात कर ली है physics की कि physics है क्या? physics originate हुआ है Greek word fuses है जिसका मतलब है study of physical world study of physical world और संस्कृत में physics को हम बोलते हैं बहुती की इसका मतलब भी है study of physical world उमीद करते हैं कि आप लोगों को समझ आई हो बात लेकिन इसके साथ साथ हम ये भी कहते हैं कि physics की कोई भी particular definition देना physics को particularly define करना कि physics ये है, physics ये है, physics ये है ये पूरी तरीके से impossible है आप physics के बारे में बता सकते हैं कि physics इन चीजों की study को हम physics का नाम देंगे लेकिन आप particularly physics की कोई definition नहीं दे सकते हैं physics की कोई precise definition बिलकुल नहीं है क्योंकि physics का तो world है वो बहुत बड़ा है बिटा और उस बहुत बड़े world में आप एक precise definition निकाल कर लाओ ये बिलकुल impossible सा काम है तो physics की कोई precise definition नहीं दी जा सकती है आप लोग ये बात अच्छे तरीके से याद रखीगा तो बेटा हम लोगोंने science की बात कर लिए है कि science कहां से निकल कर आई है branches of science कौन कौन सी है branches of science हमने आपको बता दी है physical science, chemical science, biological science हमने आपको physics के बारे में बता दिया है कि Latin word fuses से बना है या Sanskrit word bhotiki से बना है और physics की कोई precise definition नहीं दी जा सकती है अब physics के अंदर दो बड़ी important चीजे हैं बेटा आप ये समझिए कि जिन लोगों के भी school में ये chapter पूछा जाएगा इन दो चीजे के बारे में जरूर आप लोगों से पूछा जाएगा एक को हम बोलते हैं unification और दूसरे को हम बोलते हैं reduction मैं बिलकुल आसान सब्दों में इन दोनों को define करने की कोशिश करता हूँ बेटा आज तो हमारी एक basic सी introduction class है बहुत जादा आज हम आप लोगों को नहीं बताएंगे हम धीरे धीरे आपका time raise करेंगे बचो धीरे धीरे हम आपकी class का time बढ़ाएंगे जिससे आप लोगों को कोई परेशानी ना हो आज की class की duration हम 30 minute रखेंगे कल 35, 40, 45, 50 minute तक हम आपकी duration ले कर जाएंगे class की ठीके पिटा आप लोग अच्छे से इमानदारी से अपने notes परपेर करें जो पीछे आपके सामने लिखा हुआ रहा है इसी से आप अपने notes बनाएं मैं इसी के साथ साथ आप लोगों को sufficient examples करा कर चलूँगा चाहे आपकी NCERT हो या NCERT examplar हो या SC Verma हो या BM Sharma हो मतलब मैं खुद आप लोगों को इतने question करा कर चलूँगा कि आपको बाहर से कुछ करने की ज़रुत नहीं पड़ेगी बस उनहीं questions को आप अच्छे तरीके से कर लेंगे तो आपका school exam, आपका NEET exam यानि medical entrance exam, आपका JEE का exam वो सब exam आपके बहुत अच्छे तरीके से clear हो जाएंगी कोई परेशानी आप लोगों को आएगी नहीं तो थोड़ा सा मैं इनके बारे में आप लोगों को define कर देता हूँ बेटा There are two principal thrusts in physical science यानि physics एक का नाम है unification और दूसरे का नाम है reduction Unification क्या है बेटा? Unification यह है कि physics में जितने भी law आप पढ़ते हैं जैसे एक छोटे से law का आपको नाम बताता हूँ Gravitation law हम gravitation law के according समझते हैं कि कोई भी body अगर उपर उच्छा लेंगे तो अर्थ की तरफ जाएगी क्योंकि अर्थ उसके उपर gravitational force लगाती है तो physics के अंदर हम बहुत सारे laws पढ़ेंगे बेटा अब unification का मतलब क्या है? किसी भी principle या किसी भी phenomenon के उपर उन physics के laws को apply करना गिरने के ऊपर gravitation का concept apply कर दिया इसी को हम नाम देंगे unification यही हमारा unification कहलाएगा हमने कहीं sparking उठती भी दिखाई दी हमने sparking को बोल दिया electrodynamics electrodynamics माने electric field, magnetic field की बज़ा से sparking पैदा हो रही है तो हम कोई भी phenomenon होते हुए देखें और उस phenomenon को हम किसी भी universal law से define कर दें जो laws हमने physics के अंदर पढ़ रखे हैं उन laws से हम उस phenomenon को define कर दें यही हमारा unification कहलाएगा मेरे सामने camera लगा हुआ है camera काम करता है optical system की concept के ओपर यानि camera optics जो आप 10th class के अंदर पढ़ते थे light उसकी concept के ओपर काम करता है तो camera मेरी video बना रहा है मैंने देखा यार camera मेरी video बना रहा है तो यह एक phenomenon है इस phenomenon को मैंने कहा कि यह phenomenon physics में light से define होगा होगा या नहीं होगा यह phenomenon camera जो मेरी video picture बना रहा है यह phenomenon physics में light से define होगा तो बस यही हमारा unification कहलाएगा जब आप कोई phenomena होते हुए देखते हैं और उस phenomena को देखकर उसे आप किसी universal law से आप उसे define करते हैं या कोई universal law आप उसके अंदर apply करते हैं यही हमारा unification बच्चो कहलाता है reduction क्या है भाई reduction है क्या reduction क्या है physics के अंदर आप बहुत छोटी छोटी quantities पड़ते हैं जैसे distance velocity, time acceleration force, बहुत सारी quantity पड़ते है उन quantities का use करके किसी formula को drive करना, किसी formula की value को निकालना इसे हम लोग नाम देंगे reduction यानि बहुत सारी quantities का use करके बहुत सारी छोटी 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 values का इस्तमाल करके जैसे आप पड़ते हैं F equal to ma force is equal to mass into acceleration हमने mass और acceleration का use करके force की value को निकाल दिया F equal to ma है हमारे पास में हमने mass और acceleration का use करके force की value को निकाल दिया तो यह जो force की value हम निकाल रहे हैं mass और acceleration का use करके यही हमारा कहला आएगा reduction तो पेटा आज तो मैंने बहुत basic सा introduction आप लोगों को दिया है और मोटा माटी level पर उबर उबर level से मैंने आपको unification और reduction के बारे में बताया है अभी मैं इन दोनों के बारे में बहुत detailed मैं आप लोगों को बताऊंगा और physics का historical background भी मैं आपको बहुत detailed में बताऊंगा physics की कितनी branches होती हैं कौन सी branches में हम क्या क्या काम करेंगे कौन से scientist का क्या contribution है कौन सी machine उसने बनाई है ये सारी बाते हम physics की class में अभी discuss करेंगे लेकिन चुकि ये पहले chapter की पहली class है तो मैं पहली class से ही बहुत ज़्यादा burden आपके उपर नहीं डालना चाहता हूँ आप लोगों का काम सिर्फ इतना है कि आप अपने notes को prepare करें science की definition, science की branches, physics की definition, physics की branches इन छोड़ी छोड़ी चीज़ों को अपनी copy में आप लोग लिखे कोई परेशानी, कोई doubt आता है तो आप मुसे contact करें ठीक है? धीरे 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 हम आपकी class का time बढ़ाएंगे और बस ये समझ लीजिए कि आप लोगों को कुछ भी नहीं करना है जैसे जैसे मैं करा कर चलूँगा उसे follow करना है ठीक है? और जिस भी exam को आपने target किया है यकीन करिए कि वो definitely आप लोगों को exam crack जरूर होगा अगर आप हमारे according काम करके चलेंगे तो बटा ठीक है? चलिए मिलते हैं आप लोगों से next class में